जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन आर्मी के एग्जाम में आने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट 15 क्वेश्चंस, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों हमारा, which of the following countries has the largest written constitution in the world. निम्नलिखित में से किस देश में विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है? ठीक है, तो क्वेश्चन आपके सामने है और ऑप्शन भी आपके सामने है। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस देश का लिखित सबसे बड़ा संविधान है। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन बी, इंडिया। जी हाँ दोस्तों, भारत का पूरी दुनिया में लिखित सबसे बड़ा संविधान है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number two, Vande Bharat express किस वर्ष शुरू हुई? ऑप्शंस हैं 2017, 2018, 2019 और 2020। तो दोस्तों 15 फरवरी 2019 के लिए नई दिल्ली से वाराणसी के रूट पे वंदे भारत एक्सप्रेस को शुरू किया गया था। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, यहाँ पर केवल ईयर दी गई है तो 2019, और अगर डेट दी गई होती तो 15 फरवरी 2019 के लिए ये ट्रेन की जो है वो शुरुआत हुई थी। और कहाँ से कहाँ तक? न्यू दिल्ली से वाराणसी। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार कौन सा है? Which is the highest literature award in India. तो दोस्तों भारत में सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों हमारा, Satish Dhawan space centre is located in. Satish Dhawan अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों और ऑप्शन आप पढ़ चुके होंगे। तो दोस्तों ये जो अंतरिक्ष केंद्र है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ये है दोस्तों श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, पेसमेकर शरीर के किस अंग से संबंधित है? Pacemaker is related to which body part. तो दोस्तों पेसमेकर संबंधित होता है हार्ट से। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन दे, देखते हैं दोस्तों, question number six, which metal is found in liquid state. कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो दोस्तों द्रव अवस्था में पाई जाती है मरकरी यानी कि पारा। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा question number seven, Guwahati is located on the bank of which river? Guwahati किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों गुवाहाटी जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और आपके एग्जाम की डेट भी दोस्तों बहुत नज़दीक और बहुत ही जल्दी जो है वो अनाउंस होने वाली है। ठीक है, तो डेली दोस्तों रात को आठ बजे ये वीडियो पब्लिश होती है, इस वीडियो को आप देखना कभी भी ना भूलें। और डेली शाम को पाँच बजे हमारे चैनल पर रीजनिंग की वीडियो आ रही है, इसके लिए भी आप जरूर देखें। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट है, who was known as lady with the lamp. दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेबल क्वेश्चन है। ठीक है, लेडी विद द लैम्प के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों फ्लोरेंस नाइटिंगेल के लिए जो है वो लेडी विद द लैम्प के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। दोस्तों अगर आपने इंडियन आर्मी के मॉडल पेपर या फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर किए होंगे, और मैंने भी एक सीरीज चलाई थी 500 क्वेश्चन की, जिसमें आपके लिए केवल वही क्वेश्चन लेकर आया था जो कि आपके इंडियन आर्मी के एग्जाम में आ चुके थे। तो आपने देखा होगा ये सभी क्वेश्चन भी उसमें रिपीट हुए थे, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बार आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, one people one state one leader was the policy of. एक व्यक्ति एक राज्य और एक नेता किसकी नीति थी? तो दोस्तों ये नीति थी एडोल्फ हिटलर की, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। दस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है, resistance of our body from disease is. तो दोस्तों इम्यूनिटी जो है वो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों हम, क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है? ठीक है, rusting of iron is which type of reaction. तो ऑक्सीडेशन दोस्तों जो है वो लोहे में जंग लगने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन यानी कि ऑक्सीकरण। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है आपका, कुचिपुड़ी भारत के किस राज्य का नृत्य है? Kuchipudi is the dance form of which state in India. तो दोस्तों कुचिपुड़ी जो है वो आंध्र प्रदेश का नृत्य है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अभिनव बिंद्रा का संबंध किस खेल से है? Abhinav Bindra is associated with which game. तो दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कि अभिनव बिंद्रा भारत के पहले ऐसे खिलाड़ी थे जिन्होंने दोस्तों शूटिंग में गोल्ड मेडल हासिल किया था। ठीक है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है जो केसर का उत्पादन करता है? Which is the only state in India which produce saffron. ठीक है, तो जम्मू और कश्मीर दोस्तों भारत का एक इकलौता राज्य है जहां पर केसर का उत्पादन किया जाता है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। आज की वीडियो का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, सोडियम धातु को किसके अंतर्गत रखा जाता है? Sodium metal is kept under. तो दोस्तों सोडियम के लिए रखा जाता है मिट्टी के तेल में डुबोकर। ठीक है, तो केरोसिन इसका जो है वो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो दोस्तों 15 क्वेश्चन थे इस वीडियो में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके एग्जाम के लिए। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए दोस्तों आप बिल्कुल फ्री में हमारे Telegram Group और Telegram Channel दोनों से ही आप डाउनलोड कर सकते हैं और इन दोनों का लिंक दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, चलिए अब आपको दोस्तों बता दें कि ये है हमारा whatsapp नंबर और अगर आपके पास में इंडियन आर्मी की किसी भी ट्रेड का कोई भी क्वेश्चन पेपर है तो आप हमें इस whatsapp नंबर पे 8272029919 पर सेंड कर सकते हैं। और आपके पास में दोस्तों कोई भी क्वेश्चन है रिलेटेड आपके army exam से या फिर किसी भी तरह से, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों Telegram Channel का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में है, जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों हम अपनी वीडियोस की डेली जो आपको पढ़ाते हैं उसके पीडीएफ फाइल को आपको अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।